हलोग दोस्तों मेरा नाम है जयचिंद गंटेलवाल और आप देख रहे हैं मेरा यूटुब चैनल जयचिंद राजस्तानी दोस्तों आपको तो पताइए कि मैं फिलाल राजस्तान आया हूं अपने गाउं दचुरू सिटी में पर फिलाल मैं आज चुरू में नहीं हूं मैं हुँ अपने नानी के घर एक छोटे से गाउं में निरादनु नाम है गाउं का और जुन जुन जिले में पड़ता है दोस्तों सुबह हो चुकी है और इस वक्त राजस्तान में काफी सर्दी है बिना स्वेटर और मफलर के बाहर निकला बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं है इस व कि जाएंगे तो क्यों न rifle के मालने मेंसे वह सब चीज दिखाऊं तो इस वीडिएयो के माद आम से आपको यह सब चीज देखने मिलेगी तो स्वेडियो को पूरा देखना आपको भौत अच्छा लगेगा दोस्तोऊ पूसरा काम करने उन्हा निकालते ओं अभी समय दिया निकालने के लिए देख के बहुत अच्छा लगा और आप देख सकते हो कितना खुपसरों तो उंटे और यह राजस्तान में काफी पाए जाते दोस्तों दोस्तों जैसे गुलक काट होता है वैसे ही राजस्तान में कैमल काट होता है दोस्तों हमारी लोकल बाश्या में और मारवडी बाश्या में इसे उंट गाड़ा भी बोलते है और जो खेत में काम करते हो जादा कर इसी के ओपर सवार उकर खेत में जाते है दोस्तों मेरे नानी की घर में हमारा खुद का उंट भी है, हमारे परसनल उंट भी है और साथ में बहुत सारे जानवत और भी उंके घर में दोस्तों राजस्तान में जो लो खेती करते हो उंकी घर में उंट मिलना भहुत ही आम बात है राजस्तान में और आप यह देख सकते हैं कि कैमल काट है दोस्तों से बुलक काट होता है वैसी कैमल काट भी होता है यह उंट से जोड़ा जाता है और वजन्ट होने के लिए काम आता है यह देख सकते हैं कि दोस्तों एक छोपड़ी है दोस्तों इसके अंदर काट है इसका चारा रखा जाता है उंट वगेर का चारा रखा जाता है इसके अंदर दोस्तो एक आयब है इसका गोबर है इसको सुकाने के लिए यहाँ पे रखा जाता है और बाद में इसको चूले में यूज़ किया जाता है आग के लिए मारवाडी या लोकल पाशा में से थेपड़ी भी बोलते है दोस्तो ये सामने बर्तन दिख रहा है एक खास चीज़ से बना हुआ है दोस्तो मुलतानी मिट्टी तो आपको पता ही होगी शेहरों में नॉर्मली पबलिक इसको फेस पे लगाती है लेडिस वगरा फेस पे लगाती है थोड़ा चेहरे पे गलो लाने के लिए ये बर्तन भी मुलतानी मिट्टी से ही बना हुआ है दोस्तो कागच को गला कर और मुलतानी मिट्टी को मिक्स करके ये बर्तन बनता है दोस्तो कागज को रात पर कलाया जाता है और बाद में इसको मुस्तानी मिठी से मिक्स किया जाता है और इसको सुपनिक लिए रख दिया जाता है एक मोल्ड में और बाद में ही बन जाता है बढ़ता है मारवाडी में या लोकल पाश्या में से दोस्तो ठटिया भी कहा जाता है और ये गांव की टिपिकल ओखली दोस्तो एक है ओखली और एक है मुसर्ड दोस्तो ये देख सकते हो कि एक गांव का चूला है आज भी छोटे-छोटे जो गांव के राजस्तार में वहां पेया से चूले होते हैं और चूले के ओपर सेकी वी रोटी का मजा ही कुछ और है दोस्तो गांव की लाइफ इतनी सुकुन बरी और इतनी शांत बरी है कि मैं बताई नहीं सकता दोस्तो मैंने सिफ एक चीज़ की यहां पर कमी पाई है कि यहां पर लोगों के पास काम नहीं यहां पर रोजगार नहीं है अगर यहां पर काम और रोजगार हो ना तो दोस्तो तो मुझे नहीं लगता है कि इतनी सुकुन भरी और इतनी शांत भरी जगा को कोई छोड़ कर जाना पसंद करेगा और दोस्तो हेल्थ के नजेरिये से भी देखा है तो गाव की लाइफ भौत ही सुकुन भरी है अगर अपकी हेल्थ में कुछ प्रॉब्लम है आपकी अगर हेल तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना आपने दोस्तों के दाथ शेर करना और आपकी अगर कोई राय और सुझाओ तो कमेंट करके मुझे नीचे जरूर बताना और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे यूटूब चैनल जया चंद्राजस्तानी को दोस्तों सस्क्राइब क करना मत बुलना तो मिलते अगले वीडियो में तब तक दोस्तों टाटा